Bina internet का जीमेल चलाना कैसा रहेगा? अगर आपको ऐसा कोई बोले कि बिना internet का भी आप क्या अपना जीमेल ओपन कर सकते हो, अपना जीमेल रन कर सकते हो, आपका जवाब क्या होगा? इम्पॉसिबल है। लेकिन आज मैं आपको वही चीज़ें बताने जा रहा हूँ कि जीमेल में, जीमेल ने एक ऐसा फीचर्स दिया है अभी हाल फिलहाल में कि हम लोग जीमेल को बिना internet के भी चला सकते हैं। और इसके साथ कुछ 10 नए फीचर्स को हम लोग देखेंगे जो गूगल में नया अपडेट यानी कि जीमेल में नया अपडेट आया है उसके बारे में। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा तो आपको और भी बेहतर तरीके से समझ में आएगा। तो दोस्तों मैं बता दूं, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं सागर टेक यूट्यूब चैनल। अगर आप चैनल पे अभी तक नए हैं और आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को और बढ़ाते हैं आगे। तो मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं, जितने भी मेरे फ्रेंड्स हैं, जितने मेरे फैमिली है, मैं उनको सबसे पहले थोड़ा सा बता दूं कि जीमेल मोहताज नहीं है किसी के परिचय का। जीमेल हर कोई जानता है, जितने लोग इंटरनेट से जुड़े हैं, एक जीमेल आईडी, gmail account तो आपके पास में होगा ही होगा। ईमेल जो जीमेल में बना हुआ होगा वो हर किसी के पास होता है, यानी कि दुनिया में हर किसी के पास में लगभग लगभग है। जो भी अंदाज लगाया जा रहा है एक सर्वे के अनुसार से, I am not confirm but कि 1.5 बिलियन लोग जीमेल का इस्तेमाल करते हैं। और इसमें जो जीमेल क्या है कि कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ आए दिन अपडेट्स करते ही रहते हैं और जो भी अपडेट्स होता है जीमेल का ये बड़ा ही कूल और शानदार होता है। और उसी जो अपडेट्स है, 10 अपडेट्स जो जीमेल ने किए हैं उसके बारे में आज हम लोग यहाँ पे डिटेल से मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहला ऑप्शन मैं आपको बताता हूँ, जो पहला अपडेट है, म्यूट करें। मतलब डिस्ट्रैक्शन को कम करने के लिए लंबे थ्रेड वाले ईमेल को आप म्यूट कर सकते हैं। अब कैसे म्यूट कर सकते हैं इसको? तो जब भी आपके पास वैसा ईमेल आता है तो आप क्या करें, उसके जो बगल में जो तीन डॉट मिलेंगे उस पर आप क्लिक कीजिएगा और क्लिक करने के बाद वहाँ पे म्यूट ऑप्शन को आप चुन लीजिएगा। तो ये मेल जो भी डिस्ट्रैक्शन मेल है लंबे थ्रेड वाले, वो क्या होंगे, वहाँ पे म्यूट हो जाएंगे, क्योंकि इस फ्यूचर का नाम ही है म्यूट फ्यूचर। और अगर उसका कोई रिप्लाई भी आता है तो वो उसी जगह में रहता है, अगर आपको देखना है तो आपको उसी ऑप्शन में जाकर के म्यूट वाले ऑप्शन में जाके देखना होगा। और दोबारा अगर आपको लग रहा है कि नहीं ये मेल अब मुझे चाहिए तो आप उसको अनम्यूट कर सकते हैं, वो फिर से पहले की तरह आपके आईडी पे आना चालू हो जाएगा। ये था जीमेल का अपडेट नंबर वन। इसमें एक फीचर है ऑटो एडवांस का। ये ऑटो एडवांस का फीचर क्या है कि हम लोग बहुत समय में क्या होता है कि अगर आप किसी जगह में पढ़ रहे हैं, बीच में आप अगर आपके पास बहुत सारा ईमेल आया हुआ है, आप 100 नंबर का ईमेल पढ़ रहे हैं, उसको आप अगर आप डिलीट करते हैं तो डिलीट करके आप जैसे ही वापस आना चाहते हैं, आपको वापस कहाँ लेके जाता है, सबसे पहला वाला मेल पे, नंबर वन वाला मेल पे लेके जाता है। आपको फिर से स्क्रॉल करके 101 पे जाना होता है, क्योंकि 100 वाला अगर आप डिलीट किए हैं तो 101वां मेल अगर आपको देखना है तो आपको फिर से स्क्रॉल करना होगा। लेकिन अगर आप ऑटो एडवांस ऑप्शन को इनेबल करके रखते हैं तो क्या होता है, जब भी आप मेल को डिलीट करें, आर्काइव करें, कुछ भी करें, वो ऑटोमेटिकली उस आपको कहाँ पे लेके जाएगा, जहाँ से आप डिलीट किए या आर्काइव किए या कुछ भी चीज़ किए, आपको उसके बाद वाला मेल आपको आपके सामने में जीमेल क्या करेगा, रख देगा, अगर आपका ऑटो एडवांस ऑप्शन इनेबल है तो। एक चीज़ और है कि अगर आपके आपको अगर कुछ बड़ा मेल भेजना है, क्योंकि ये सबको पता है कि गूगल जो है वो 25 एमबी से ज़्यादा का फाइल आप अटैच नहीं कर सकते हैं उसमें, लेकिन अगर आपको उससे बड़ा फाइल किसी को भेजना है तो इसके लिए आप गूगल ड्राइव का इस्तेमाल कर सकते हैं। गूगल ड्राइव में अपना फाइल को अपलोड करके और वो लिंक आप ईमेल के साथ अटैच करके किसी को भी भेज सकते हैं और वो बहुत आसानी से हो जाता है, चाहे जितना बड़ा भी आपका फाइल हो आपको वहाँ पे स्पेस मिल जाता है। तो ये एक बहुत अच्छा फीचर है, आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक फीचर्स और है जो अपडेट किया गया है, एक्सटेंडेड सर्च ऑप्शन। ये एक्सटेंडेड सर्च ऑप्शन क्या है कि अगर सपोज दैट कि आप हमेशा बहुत सारे मेल्स आते हैं और आपको अगर सपोज दैट कि पिछले साल कोई व्यक्ति है, राम नाम का एक व्यक्ति जो आपको मेल भेजा था, पिछले साल किस महीने में कितना तारीख को भेजा था आपको पता नहीं है, लेकिन उसका ईमेल आईडी आपको पता है, उस व्यक्ति का नाम आपको पता है, तो आप क्या कर सकते हैं कि डायरेक्ट एक्सटेंडेड सर्च ऑप्शन के थ्रू आप जो वहाँ देखेंगे एक सर्च का ऑप्शन होगा ऊपर में, वहाँ जब भी आप क्लिक करेंगे उसका नाम लिखेंगे या जो भी उस इसका उसका ईमेल आईडी है वो अगर आप लिखेंगे तो वो ईमेल आईडी डायरेक्ट आपके सामने में आ जाता है। तो ज़्यादा मेहनत करके ढूंढने का ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो ये भी एक बहुत अच्छा फीचर्स है उनके लिए जिनको बहुत सारे मेल्स आते हैं। एक ऑप्शन होता है अंडू Mail, undo send mail, मतलब आप अगर किसी को भेज दिए और तुरंत अगर आपको पता चला कि अरे यार ये मिस्टेक से चला गया और तुरंत उस मेल को अंडू करना है, रिवर्स करना है, इसके लिए आपको मात्र पाँच सेकेंड का टाइम मिलता है। आप सबको पता होगा पाँच सेकेंड का टाइम मिलता है, जिस वजह से अगर आप उसके पास सेंड कर दिए तो वो अंडू नहीं हो पाता है पाँच सेकेंड में, कि पाँच सेकेंड में समझ में नहीं आता। तो ये एक फीचर्स यहाँ पे दिया गया है जिससे आप क्या कर सकते हैं, तो उस टाइमिंग को जो पाँच सेकेंड का था उसको आप तीस सेकेंड बढ़ा सकते हैं और अपने मेल को जो भी आप भेजें उसको अंडू कर सकते हैं। ईमेल को शेड्यूल करने का भी फीचर्स अभी ईमेल में आ गया है जीमेल में, कि अगर आपको किसी मेल को किसी पर्टिकुलर टाइम पे भेजना है तो वो भी आप क्या कर सकते हैं, शेड्यूल करके आप उस पर्टिकुलर टाइम पे शेड्यूलिंग कर दीजिए तो मेल उस समय उस व्यक्ति के पास में चला जाता है। एक ऑप्शन और है इसमें smart compose feature. Smart compose feature क्या करता है कि आप अगर आप चाहते हैं कि जो आप लिख रहे हैं उसको बड़ा दिक्कत होता है टाइप करने में, तो आप जब उसको बोल के लिखेंगे तो बहुत स्पीड में, जितना वो लिखता है उससे ज़्यादा स्पीड में, या अगर आप टाइपिंग कर सकते हैं उसका स्पीड बढ़ जाता है। सिर्फ टाइपिंग करने का जो स्पीड है वो बढ़ जाता है वहाँ पे, लिखने का स्पीड, मतलब जीमेल जो लिखना चालू करता है, आप जैसे बोल रहे हैं my name is, my name is Sagar, तो वो जो लिखेगा वहाँ पे ना उसका जो लेटर कितना देर के बाद आएगा, तो इसमें उसका स्पीड बढ़ जाता है लिखने का। और एक ऑप्शन बड़ा इंपॉर्टेंट ऑप्शन है जो बहुत लोग पसंद करेंगे इसको, कॉन्फिडेंशियल मेल अगर आप किसी को भेजते हैं तो उसमें क्या होता है कि बहुत समय ऐसा डर रहता है कि बीच में कहीं हैक ना हो जाए, तो इसके लिए एक नया फीचर्स दिया गया है कि आप अगर चाहें तो उस कॉन्फिडेंशियल मेल में अपना पासवर्ड डाल सकते हैं और डायरेक्टली पासवर्ड उसको फ़ोन करके बता सकते हैं कि ये पासवर्ड है। पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन है कि आप उसमें एक्सपायरी भी सेट कर सकते हैं कि ये मेल इतना दिन के बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा। अगर आप ये भी ऑप्शन चूज करते हैं तो ये कॉन्फिडेंशियल मेल के लिए बहुत ही बेहतर है। दोस्तों इसमें एक्चुअली जो सेकेंड लास्ट फीचर है ये बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर है जो आप थंबनेल में देखे थे कि क्या आप जीमेल को बिना किसी internet के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरा जवाब होगा यस, कर सकते हैं। ये ऑप्शन भी है, आप इसको कर सकते हैं, क्योंकि अभी क्या है कि जीमेल में ऑफलाइन एक्सेस मोड का ऑप्शन दिया गया है। ऑफलाइन एक्सेस मोड को इनेबल करने के लिए आपको जो भी mail dot Google dot com या जीमेल डॉट कॉम जो भी है उसको एज ए बुक मार्क के रूप में सेव कर ले, और बाद में इसका जब भी आपका फीचर्स अगर इनेबल होता है ऑफलाइन एक्सेस मोड का, तो आप इसको Bina internet के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो सुविधा है आपको ऑफलाइन मोड का इस्तेमाल करने के लिए, ये सिर्फ और सिर्फ आपको क्रोम ब्राउज़र में ही मिलेगा।
और अगर इसको आप इनेबल करना चाहते हैं तो सबसे पहले क्या कीजिए, सेटिंग वाले ऑप्शन में चले जाइए और वहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑफलाइन, उस ऑफलाइन वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा इनेबल ऑफलाइन मेल। अब इस ऑप्शन को चेक कर दीजिए, ओके करके बंद कर दीजिए। अब आप क्या कर सकते हैं, जो बुक मार्क सेव करके रखे हैं उसके अनुसार से आप अपने जीमेल को बिना internet का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें दोस्तों एक फीचर्स ऑल है और है जो है गूगल ट्रांसलेट का फीचर। गूगल ट्रांसलेशन का फीचर्स क्या है कि अगर आप कोई चीज़ आप टाइप कर रहे हैं या कुछ चीज़ आप बोल के आप लिख रहे हैं, क्योंकि ये जीमेल के अंदर होता है, तो अगर आपका ये ऑप्शन इनेबल है तो आप उस भाषा को सेट कर ले जिस भाषा में आप टाइप करना चाहते हैं। उसके बाद आप तो आप अपने जो भी लिखा हुआ है उसको आप अपने पसंदीदा भाषा में कन्वर्ट कर सकते हैं अपने अनुसार या आप जिनको भेजना चाहते हैं उनके अनुसार। तो दोस्तों ये था गूगल के कुछ जीमेल के कुछ खास अपडेट। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सो थैंक यू दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।